So hello guys, this is Kishan, welcome back to the channel KSN one two five. So guys, आज का टॉपिक है new scooter bike but mileage kam kyon। So guys, इस टॉपिक से रिलेटेड मैं बहुत सारे पॉइंट्स वगैरह भी नोट डाउन करके रखा हूँ और एंड ऑफ द वीडियो ये आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करके ज़रूर जाएं। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो मेक श्योर सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा के जाएं। सो गाइस, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि गाड़ी में परफॉर्मेंस और mileage हमें मिलता कहाँ से, जो कि है इंजन। सो गाइस, इंजन में बहुत सारे पार्ट्स होते हैं जैसे कि piston, piston ring, crankshaft, connecting rod, cylinder, clutch plate, timing chain, ये सब मिलके एक इंजन को कंप्लीट करते हैं। और जब हम न्यू कोई मोटर व्हीकल परचेज करते हैं लाइक अ स्कूटर और bike, all parts are not smooth as usual. In some cases piston and cylinder block are assembly measurement are not same, like zero point millimetre two millimetre, zero point four millimetre ये डिफर हो ही जाते हैं, जैसे कि पिस्टन और सिलेंडर के गैप के बीच में। और जिस टाइम पे गाड़ी को हम राइड करते हैं उस टाइम पे इंजन भी न्यू होता है और उस टाइम पे ये 0.2 मिलीमीटर और 0.4 मिलीमीटर ये जो मैंने आपको गैप बताया वो कभी ज़्यादा भी हो जाता है और कभी कम भी हो जाता है। तो उस टाइम पे ये पिस्टन और बहुत सारे पार्ट्स वगैरह होते हैं, बट मैं एक एग्जांपल आपको दे रहा हूँ पिस्टन और सिलेंडर के बीच में जहाँ पे फ्रिक्शन पैदा होता है। तो उस टाइम पे कंपनी हमेशा रिकमेंड करती है कि 500 हज़ार किलोमीटर के बीच में आप गाड़ी को 40 या 50 किलोमीटर के आसपास में ही चलाएं, क्योंकि उस टाइम पे ये पार्ट्स एक दूसरे से सिंक्रोनाइज होते हैं और उस टाइम पे ही जब ये सिंक्रोनाइज हो जाते हैं उस टाइम पे ये मैक्सिमम एफिशिएंसी पे वर्क कर पाते हैं अच्छे तरीके से। और अभी भी आपको ये एग्जांपल समझ में नहीं आ रहा तो एक एक और एग्जांपल मैं आपको देता हूँ कि जैसे एक ऑफिस में एक स्टाफ और मैनेजर के बीच में जैसा संबंध रहेगा उसी तरीके से वो ऑफिस अच्छे से वर्क कर पाएगा। इसी की तरह जो भी मैंने आपको piston, piston ring, crankshaft, cylinder block, clutch plate, timing chain वगैरह ये सब बताया, ये एक साथ एक दूसरे से तालमेल बैठ के जाते हैं और उस टाइम पे अच्छे से ये वर्क कर पाते हैं। और फिर उसके बाद ये पार्ट्स एक दूसरे से सिंक्रोनाइज हो जाते हैं। उसके बाद जब हम फुल थ्रॉटल देते हैं तो ये पार्ट्स इंडिपेंडेंटली एक दूसरे के साथ मिलकर अच्छे तरीके से वर्क कर पाते हैं इन ए प्रॉपर वे। मगर जब पार्ट्स न्यू होते हैं उस टाइम पे बहुत सारे माइक्रो पार्टिकल, डर्ट्स वगैरह किसी इंजन पार्ट्स वगैरह के साथ चिपके हुए रहते हैं। और इसी टाइम पे इन सब पार्टिकल को क्लीन करने के लिए यहाँ पे यूज़ होता है इंजन ऑयल, जो कि हमारे गाड़ी को ल्यूब्रिकेंट भी करता है और ये डर्ट्स वगैरह को क्लीन करके ड्रेनेज सिस्टम तक लेकर भी जाता है। तो गाइस, इससे पहले और भी कन्फ्यूजन क्रिएट हो, इसके पहले मैं आपको बता देता हूँ इंजन ऑयल वर्क कैसे करता है और क्यों इंजन ऑयल हमें इंजन में डालना चाहिए। सो गाइस, ये हमारे इंजन के जितने भी पार्ट्स वगैरह को हैं उसे ल्यूब्रिकेंट करता है, जो भी मूविंग पार्ट्स होते हैं उन्हें डैमेज और फ्रिक्शन होने से बचाता है। और जब इंजन न्यू होता है तब बहुत सारे पार्टिकल होते हैं जो कि इंजन में चिपके हुए थे, जैसा कि मैंने पहले भी बताया, उसे ये ड्रेनेज सिस्टम तक लेकर आता है। और फर्स्ट सर्विसिंग के टाइम पे जैसा कि आपको सर्विस जो गाइड करते हैं वो आपको हमेशा बताते हैं कि पाँच से एक हज़ार किलोमीटर के बीच में आपका सर्विसिंग होगा। उस टाइम पे ये इंजन ऑयल भी चेंज होता है और उसके साथ जितने भी पार्ट्स, डर्ट्स वगैरह और जितने भी मेटल पार्ट्स वगैरह होते हैं जो कि टुकड़े में टूट के टूट के निकलते हैं इस इंजन ऑयल के साथ, वो ड्रेन हो जाते हैं। और गाइस सबसे पहले जब आप अपने गाड़ी का फर्स्ट सर्विसिंग करवाते हो उस टाइम पे आप इंजन ऑयल को थोड़ा सा हाथ पे लेके देखना, उस टाइम पे बहुत सारे डस्ट पार्टिकल वगैरह आपको हाथ पे मीन्स जब आप उसको रब करोगे उस टाइम पे एक तो इंजन ऑयल काला दिखेगा, ऊपर से वो डस्ट पार्टिकल वगैरह वो आपको हाथ में फील होंगे। सो गाइस हमेशा से मिथ बना हुआ रहता था कि जब हम गाड़ी को परचेज़ करते हैं उस टाइम पे डीलर हमें 500 से 1000 के बीच में ही क्यों गाड़ी को सर्विसिंग करवाने के लिए बोलते हैं फर्स्ट सर्विसिंग के टाइम पे। सो गाइस आई होप ये आपको डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। ऐसा कुछ नहीं है कि सर्विस के टाइम पे आपके शोरूम वाले आपको चार्ज करते हैं एक्स्ट्रा, ऐसा कुछ नहीं है। आपके ही लिए कहते हैं आपकी गाड़ी अच्छा से परफॉर्म कर सके या अच्छा सा mileage दे सके और कम से कम fuel में अच्छा पावर डिलीवर कर सके। सो गाइज आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो मेक श्योर सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा के जाएँ। So thanks for watching this video. I hope you like this video. Do like, share and subscribe.
I think the girls with their nails done.
So guys bye.